Hello everyone, this is Utkarsh Shukla from UTKARSH EDUCATION. आज के इस लेक्चर से हम UPSC और UPPCS के लिए हिंदी माध्यम की mains answer writing की प्रैक्टिस को शुरू करने वाले हैं। आज के टॉपिक में मैंने पाषाण काल के जो प्रीवियस पेपर में एक क्वेश्चन आया हुआ है उसको उठाया है। मैं हर वीडियो में इसी तरह से एक क्वेश्चन लूँगा, उसको करने की अप्रोच आपको समझाऊँगा और ये बताऊँगा कि वो अप्रोच क्यों यूज करनी चाहिए। जिस तरह से विभिन्न प्रकार के क्वेश्चनों को किस अप्रोच से करना है, आपकी उस हिसाब से तैयारी अच्छे से हो जाएगी। उसके बाद मैं आपसे अपेक्षा करूँगा कि आप उस अप्रोच का यूज करके आंसर लिखें। telegram group पे जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है उसे अपलोड करें, जिससे कि मैं उसे चेक कर सकूँ और वन टू वन पर्सनल आपसे बात कर सकूँ कि आपको और सुधार करने के लिए क्या करना चाहिए। आइए आप समझना शुरू करते हैं इस क्वेश्चन को जो आपकी स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है। भारत की मध्य पाषाण शिलाकला न केवल उस काल के सांस्कृतिक जीवन को बल्कि आधुनिक चित्रकला से तुलनीय परिष्कृत सौंदर्य बोध को भी प्रतिबिंबित करती है। इसका समालोचनात्मक मूल्यांकन करना है। ये 2015 में आया था, साढ़े बारह अंक का था और 200 शब्द का क्वेश्चन आया था। <clears throat> तो अब आपको इसको करना कैसे है इस सवाल को, उसके लिए अप्रोच आपकी ऐसे होनी चाहिए। देखिए, ठीक है, इसमें एक और रहेगा आखिरी में जो समालोचनात्मक था वो पांच टॉपिक थे। देखो, सबसे पहले पांच महत्वपूर्ण शब्द जो तुम्हें इस क्वेश्चन में दिखेंगे वो हैं मध्य पाषाण शिलाकला के बारे में बात करनी है, सांस्कृतिक जीवन, आधुनिक चित्रकला से तुलनीय सौंदर्य बोध और इसका समालोचनात्मक मूल्यांकन। इन शब्दों को समझे बिना तुम्हें क्वेश्चन समझ में नहीं आएगा कि इसको करना कैसे, इसमें लिखना क्या है। 200 शब्द तुमको पर्याप्त दिए हुए हैं, जबकि तब भी देखो क्वेश्चन का अर्थ ये है कि हमारी जो मध्य पाषाण शिलाकला थी, चित्रकला नहीं बोल रहा है क्वेश्चन, शिलाकला बोल रहा है। इंग्लिश में रॉक कट आर्किटेक्चर, ना कि मेसोलिथिक पेंटिंग। पेंटिंग के बारे में बात ही नहीं की है। रॉक कट आर्किटेक्चर को आपको ये बताना है कि उस समय का जो रॉक कट आर्किटेक्चर था, जो मध्य पाषाण शिलाकला थी, वह उस टाइम के सांस्कृतिक जीवन को बता रही थी, उस टाइम के कल्चर को बता रही थी, लेकिन उसमें जो ब्यूटी के प्रति भाव बताया गया है वो आज के ज़माने के बराबर है।
ये एक टिप्पणी है, इसको समालोचनात्मक मूल्यांकन करना है। मूल्यांकन करना है तो सही गलत दोनों बातें, ठीक है, बस इतना समझ लो, समालोचनात्मक भूल जाओ। मूल्यांकन तब तक तभी तो करते हो जब सही गलत दोनों चीज़ें देखते हो। तो तुम्हें इस टिप्पणी के सही के बारे में भी लिखना है और अगर ये कुछ मामलों में नहीं मिल रही है तो वो भी लिखना है, पर इन दी एंड तुम्हें इस टिप्पणी को सही साबित करना पड़ेगा, ठीक है। तो सबसे पहले अप्रोच क्या रहेगी, जो चार शब्द हैं जो इंपॉर्टेंट मैंने ऊपर लिखे हैं, क्या कहते हैं ये, मध्य पाषाण शिलाकला, उसमें देखो भीमबेटका, मिर्जापुर, इन दो में जो सबसे ज़्यादा मध्य पाषाण काल से संबंधित स्थल है वो पाए गए हैं। तुम्हें ये समझाना है कि उस समय की शिलाकला थी कैसी, वो अच्छी थी बुरी थी, उसमें क्या क्या था वो नहीं बताना है। इस जगह पे हमें ये मिला, इस जगह पे हमें ये मिला, ये बताना है। सांस्कृतिक जीवन को समझाना है तो सांस्कृतिक जीवन को कैसे समझाओगे? नॉर्मली बात है कि उस समय जो लोग रहते थे उसको वो अपनी जीवन शैली को उस शिलाकला में प्रदर्शित करने का प्रयास करते थे, ऐसे करके समझाना है। सौंदर्य बोध, देखो सौंदर्य बोध को तुम यहाँ नहीं समझाओगे तो आगे तुम क्लियर नहीं कर पाओगे कि तुम कहना क्या चाह रहे हो। सौंदर्य बोध का मतलब क्या होता है कि जो उस समय के बारे में, उस समय के लोगों की सौंदर्य के बारे में, सौंदर्य से मतलब होता है कि जो भी आपको जनरल शब्दों में अच्छा लगता है, जिससे आपको जिससे आप पर एक अच्छा प्रभाव पड़ता है, जिससे आपकी भावनाएं उत्तेजित होती हैं, वो जो उस समय का भाव था वही आज भी है। तो उससे संबंधित तुमको ये लाइन लिखनी पड़ेगी। आधुनिक चित्रकला के तुल्य समझाना है, आधुनिक आर्किटेक्चर के तुल्य नहीं, आधुनिक सॉन्ग संगीत के तुल्य नहीं, आधुनिक चित्रकला के तुल्य समझाना है, ठीक है। इन चारों शब्दों से आराम से आपस में जोड़ के तुमको भूमिका लिख देनी है। जैसे कि मैं एक तुम्हें एग्जाम्पल देता हूं मॉडल आंसर करके कि मध्य पाषाण शिलाकला अपने आप में एक बहुत ही महत्वपूर्ण शिलाकला की तर मध्य पाषाण शिलाकला का स्थान भारतीय इतिहास में विभिन्न कलाओं के बीच अद्वितीय है। भीमबेटका और नर्मदा घाटी, बेलन घाटी, इन सबसे जो पाई गई है शिलाकलाएं, उनसे उस समय के सांस्कृतिक जीवन की विभिन्न स्थितियों का बहुत ही मार्मिक वर्णन प्राप्त होता है और उससे उनके सौंदर्य बोध की, उससे उनकी सुंदरता के प्रति आकर्षण को बहुत अच्छे से समझने के लिए कई विद्वानों ने बहुत प्रयास भी किया है और अंत में यही निष्कर्ष पाया है कि आधुनिक चित्रकला और उसमें जो मूल भाव है वो एक जैसा है। इस तरह से तुमको कोई एक भूमिका अच्छे से लिखनी पड़ेगी। उसके बाद आओगे मेन बॉडी पे।
अब तुम यहाँ कंटेंट करना शुरू करो। अब मेन भारी भारी भरकम चीज़ें आनी है। देखो, तुम्हें शिलाकला और चित्रकला में समानता बतानी है। शिलाकला और चित्रकला में, तो चित्रकला के जो जो चीज़ें हैं वहां से उठाओ। शिलाकला से उठाओगे तो परेशान हो जाओगे। चित्रकला में रंगों का यूज होता है, तो तुम ये दिखाओगे कि आधुनिक चित्रकला में देखिए सौंदर्य के विभिन्न सुंदरता के या फिर विभिन्न विभिन्न भावों को दर्शाने के लिए जिन कलरों का प्रयोग किया गया, पहले भी वही किया गया था। और एक एग्जाम्पल लगाओगे नीचे, बारीकी की गंभीरता समझाओगे कि ऐसा नहीं है कि पहले केवल आयत बना देते थे, स्क्वायर बना देते थे और अब जो है एक कॉम्प्लेक्स आकृति बनाई जाती है। नहीं नहीं नहीं, पहले की जो कॉम्प्लेक्सिटी है, पहले का जो सूक्ष्म वर्णन है भावों का, व्यक्तियों का, मनुष्यों का, पशुओं का, सूक्ष्म वर्णन के मामले में वो लोग पीछे नहीं थे। तुमको ये एक एग्जाम्पल से बताना पड़ेगा कि जैसे कि भीमबेटका में जो है आखेट की जो दृश्य दिखाए गए हैं, उस समय के जो हथियार थे उनको बहुत ही बारीकी से समझाया गया है। और आज के समय जैसे हम जब कोई वर्ल्ड वार वन की बनाते हैं तो हम बताते हैं कि आजकल के हथियारों को हम दिखाते हैं। भावों के प्रदर्शन में नृत्य का प्रदर्शन जैसे आजकल के जो चित्रकला में होगा, उसी समय की वहाँ की चित्रकला में भी प्रदर्शन होगा। और व्यापकता, देखो व्यापकता का अर्थ होता है कि विभिन्न विभिन्न जो चीज़ें हैं भावों की, विभिन्न विभिन्न चीज़ें हैं एक जीवन के विभिन्न विभिन्न अवस्थाओं की, वो सारी दिखानी है। केवल ये नहीं बोल देना है कि हाँ पशु बता दिए, मनुष्य बता दिए, नहीं नहीं नहीं, परिवार को दिखाया गया है, युद्ध को दिखाया गया है जैसे आज दिखाया जाता है, रोने हंसने इस तरह की चीज़ें हैं, और विभिन्न कलरों के जरिए व्यापकता बताई गई है। व्यापकता स्थान के मामले में भी है, ये नहीं कि केवल एक जगह मिले हैं, कई सारी गुफाओं में इस तरह की चीज़ें मिली हुई हैं। तो तुमको इस तरह से व्यापकता समझानी है। जब तुम ये सब कर लोगे उसके बाद तुम उपसंहार पे आओगे कि वर्तमान शिलाकला से हम क्या सीख सकते हैं उस समय की शिलाकला से। जैसे कि उस समय की शिलाकला मानव जीवन में जो एक्चुअल में घटित हो रहा है उस पर ज़्यादा फोकस करती थी। जो लोग चित्र बनाते थे वो उसका चित्र बनाते थे जो उनके साथ घटित होता था। आजकल की चित्रकला एआई से संबंधित है, जो नहीं है वो चित्रकला हमें ज़्यादा अच्छी लगती है। जो असली जीवन के चित्र हैं, अगर मैं तुम्हें एक सामान्य परिवार का चित्र दे दूं तो तुमको अच्छा नहीं लगेगा, लेकिन अगर मैं उनके हाथों में तलवारें पकड़ा दूं, मुकुट रख दूं, वो चीज़ें जो असली में अब महत्वपूर्ण नहीं रह गई हैं वो आज के ज़माने में अधिक महत्वपूर्ण लग रही हैं। तो जीवन की समरसता उस समय अधिक थी। इस तरह से तुमको कई दो एक बात और लिखनी है अपने मन से, एक बात तो मैंने बता दी। इस तरह से आपका ये 200 शब्दों में आंसर पूरा होगा। अब आओ शब्द सीमा पे। देखो भूमिका में देना तुम 50, और उपसंहार में दे देना पच्चीस। पचहत्तर हो गए, दो सौ में एक सौ पच्चीस शब्द बचे। मस्त आराम से तुम समझाना बीच में एक सौ पच्चीस शब्दों में, कोई टेंशन नहीं है। इस तरह से तुम्हें इसका आंसर लिखना है। मैं आप सभी से गुजारिश करूंगा कि प्लीज़ आंसर को लिख के टेलीग्राम पे मुझे भेजिए, मैं उसे चेक करूंगा और आपको बताऊंगा कि आप इसमें और अच्छे से क्या लिख सकते थे। Thank you very much. जय हिंद।